एवरीवन, आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं, आ, मतलब <laughs> स्टार्ट है और उसी को कंटिन्यू करते हैं। आ, आप यहाँ पे टेंस पढ़ रहे थे जिसमें आप सिंपल प्रेजेंट टेंस को देख रहे थे कि उससे कैसे पहचानते हैं, ठीक है। तो उसी सीरीज को आगे बढ़ाते हैं। तो यहाँ पे है एक ऑलवेज वर्ड आया है। तो अगर यहाँ पे कुछ टाइम एक्सप्रेशन वर्ड दिए थे जिससे कि हम लोग सिंपल प्रेजेंट टेंस को डिफाइन कर पाते थे, एवरी डे हो, एवरी नाइट हो, एवरी वीक हो, एवरी मंथ हो, एवरी ईयर हो, यानी इस तरह से फ्रिक्वेंटली, ओकेजनली, यूजुअली, जनरली, इस तरह से वन ए डे हो, वन ए वीक हो, तब हम लोग सीधे सीधे उसको बोल देते थे क्या है ये सिंपल प्रेजेंट टेंस है। लेकिन, लेकिन ऑलवेज भी है नहीं, रिपीटेड एक्शन, मतलब सिंपल प्रेजेंट टेंस में क्या होता है कि रिपीटेड एक्शन हो। तो यहाँ पे देखिए, तो आप कह सकते हैं कि सर यहाँ पे ऑलवेज भी तो रिपीटेड एक्शन है, मतलब ऑलवेज मतलब हमेशा वो कर रहा है वही चीज़ को। तो ऑलवेज में एक्सेप्शन है। क्या एक्सेप्शन है यहाँ पे कि ये दो तरह से बिहेव्स करता है। अगर वो हैबिट को बिहेव कर रहा है तब वो सिंपल प्रेजेंट टेंस रहेगा, लेकिन वही इरिटेशन को कर दे, मतलब चिड़चिड़ापन, इरिटेशन मतलब चिड़चिड़ापन, तो अगर वो इरिटेशन को डिफाइन कर दे तब वो चल जाता है कंटिन्यूअस टेंस में, simple present present continuous tense में चला जाता है, ठीक है। तो अगर वो हैबिट्स को डिनोट कर रहा है यानी डिफाइन कर रहा है तो सिंपल प्रेजेंट टेंस। अगर वही चीज़ इरिटेशन को कर रहा है तब हम उसको बोलते हैं वो प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में चला गया, ठीक है। यही इसका एक्सेप्शन है। अभी पता कैसे चलेगा, तो देखिए कैसे पता चलेगा। She is always speaking the truth, तो वो हमेशा सच बोलता है, उसकी क्या है, आदत है, बढ़िया वाला है, मतलब हैबिट्स है उसकी। इरिटेशन इसमें चिड़चिड़ापन है क्या, वो हमेशा सच बोलता है नहीं, तो इसमें क्या होगा, ये प्रेजेंट सिंपल प्रेजेंट टेंस के तरह बिहेव करेगा। तो सी ऑलवेज इज खत्म हो जाएगा, she always speaks the truth, clear है। स्पीकिंग भी नहीं होगा, क्या होगा, स्पीक होगा, क्लियर है। चलिए, लेकिन अब देखते हैं, she always complain about her husband, वो हमेशा अपने हस्बैंड के बारे में क्या करती है, शिकायतें करती है। तो ये शिकायत करना क्या है, चिड़चिड़ापन है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, she is always complaining about her husband, ठीक है। तो ये किसके तरह बिहेव करेगा, कंटिन्यूअस प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस के तरह। और प्रेजेंट कंटिन्यूअस में क्या होता है, इज लगता है, उसके साथ वर्ब का चौथा फॉर्म लगता है। क्लियर है, क्लियर क्लियर है। अच्छा, इसको देख के बताइए, ये, ये दोनों को आप पॉज कीजिए वीडियो और हमको बताइए कि किसमें चिड़चिड़ापन है, ठीक है। बताइए जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए किसमें है। तो देख रहे हैं, अब पढ़ के देखते हैं इसको। He is always talking about his work whenever they meet, जब भी वो मिलते हैं तो अपनी काम की बात करते हैं। तो यानी जब भी मिलते हैं वो अपना मतलब है, देखिए दे मतलब वहाँ पे क्या है, बहुत सारे लोग होंगे, लेकिन एक ही पर्सन है, ही इज, एक ही पर्सन है जो हमेशा अपनी काम की बात करता रहता है, तो कोई के भी चिड़चिड़ापन हो जाएगा, तो ये किसका काम दे रहा है, चिड़चिड़ापन का दे रहा है, यानी किसमें चला जाएगा, कंटिन्यूअस टेंस में चला जाएगा। तो इसमें नो एरर है, सही है। शी इज ऑलवेज टॉकिंग, यानी इज और इज के साथ यहाँ पे वर्ब का फोर्थ फॉर्म लगेगा, क्लियर है। लेकिन he is always going for a walk after dinner, वो डिनर के बाद हमेशा घूमने जाता है, तो क्या इस सेंटेंस में चिड़चिड़ापन आ जा रहा है? नहीं, इसका हैबिचुअल एक्शन है, तो इसमें क्या लगेगा, ही इज खत्म हो जाएगा, गोइंग भी खत्म होगा, क्या हो जाएगा, गोज हो जाएगा। क्लियर हो रहा है पॉइंट? क्लियर हो रहा है, चलिए ठीक है। अब आते हैं यूनिवर्सल ट्रूथ हो या फैक्ट हो, ठीक है, कि इसको हम लोग as a simple present tense कैसे यूज करेंगे, यूनिवर्सल ट्रूथ हो या फैक्ट हो तो। तो द अगर यूनिवर्सल ट्रूथ या फैक्ट्स होता है तो उसे हम लोग सिंपल प्रेजेंट टेंस में ही रखते हैं। जैसे the earth moves round the sun, ठीक है, तो यहाँ जो सन के चारों ओर पृथ्वी चक्कर लगा रही है, ये ट्रूथ है, आज भी लगा रही है, कल भी लगाएगी, आने वाली टाइम में भी लगाएगी, तो ये फिक्स्ड है, सॉरी ट्रूथ है, यूनिवर्सल ट्रूथ है, तो उसको हम लोग किसमें रखते हैं, सिंपल प्रेजेंट टेंस में रखते हैं। The sun rises in the east, जो सूरज है वो पूरब में राइज होता है, मतलब ये भी एक्शन क्या है, यूनिवर्सल ट्रूथ है, यानी यहाँ भी सिंपल प्रेजेंट होगा। प्लांट्स गिव्स अस ऑक्सीजन, आज भी देती है, कल भी देगी, हमेशा देगी, ठीक है। तो प्लांट्स गिव अस ऑक्सीजन, तो यहाँ पे ये क्या हो गया, सिंपल प्रेजेंट टेंस में हो गया। फाइंड एन एरर, अब एरर यहाँ पे ढूंढते हैं, तो the people in ancient time believe that the sun moves round the earth. पहले के जो लोग थे पुराने ज़माने में, वो क्या जानते थे कि जो सूरज है वो पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगा रही है, लेकिन अब ये एक्शन सही है नहीं। अब क्या एक्शन सही है कि जो अर्थ है वो सूरज के चारों ओर चक्कर लगा रही है। तो पुराने ज़माने में माना जा माना जाता था कि जो सूरज है वो पृथ्वी के चक्कर लगा रही है, तो ये यूनिवर्सल ट्रूथ हुआ नहीं हुआ, नहीं हुआ मतलब बात कब की किया जा रहा है, पास्ट टेंस की कर रहा है, तो पास्ट टेंस है तो मूव्स नहीं, क्या होगा, मूव्ड होगा, ठीक है। अब नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं, the scientist believed that the gravitational force pulls down everything. Scientist लोग जो बताते हैं वो क्या बताते हैं कि जो एवरीथिंग, कोई भी वस्तु है जो ग्रेविटी के कारण, ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण कोई भी वस्तु नीचे गिरती है, तो ये ट्रूथ है, यूनिवर्सल ट्रूथ है, हमेशा गिरती है, ठीक है। तो यहाँ पे जो पुल होगा वो क्या होगा, पुल्स, सही है, ठीक है। अगर ये यूनिवर्सल ट्रूथ नहीं होता तो यहाँ पे क्या हो जाता, पुल्ड हो जाता, ठीक है। तो यही है। चलिए टेस्ट योर सेल्फ अभी नहीं, इसको फ्यूचर एक्शन का इसका एग्जांपल पीछे लिख दिए तो इसको अभी रहने देते हैं, ठीक है। पहले पढ़ते हैं यहाँ पे फिक्स्ड एक्शन इन फ्यूचर। अगर कोई बात फ्यूचर में होने वाला है लेकिन वो फिक्स्ड एक्शन है, फिक्स्ड एक्शन होता है, तो उसे हम लोग कहाँ पे यूज करते हैं, सिंपल प्रेजेंट टेंस में यूज करते हैं। जैसे मान लीजिए नरेंद्र जो हमारे प्रधानमंत्री कल आएंगे, ठीक है, तो यहाँ जो, जो फिक्स एक्शन जो हो रहा है फ्यूचर का हो रहा है, लेकिन फिक्स्ड एक्शन है, वो होगा तो होगा, ठीक है। तो अच्छा, कोई ऐसा भी बोल सकते हैं कि नहीं आए तो, तो ऐसा फिक्स करने का मतलब हो रहा है 99% चांस, ठीक है। 1% की बात नहीं कहा जा रहा है, 1% हो सके नहीं भी आए, लेकिन 99% तक, अ, है कि देखिए, अ, उनका शेड्यूल तैयार होता है। जैसे हमारे, ए, इंजीनियरिंग कॉलेज में, अ, ये हमारे सीएम, बिहार के सीएम नीतीश कुमार विजिट कर रहे हैं, तो उनका देखिए पहले से शेड्यूल तैयार हो गया था कि 22 तारीख को नवादा कॉलेज जाएंगे, 28 तारीख को और कहीं, इस तरह से क्या था कि कहीं ना कहीं उनका शेड्यूल बना हुआ था। तो उनका क्या होता है कि शेड्यूल तैयार होता है, ऐसा नहीं कि एक बार बोल दिए तो फिर नहीं आएंगे। हम लोग आप लोग जैसे नहीं कि बोल दिए नहीं गए तो कोई बात नहीं, ठीक है। उनका अगर, अ, शेड्यूल फिक्स हो गया, हाँ ज़्यादा अर्जेंट हो तो नहीं जाएंगे वो अलग बात है, लेकिन अगर एक्शन फिक्स्ड, अ, शेड्यूल बन चुका है तो वो जाएंगे ही जाएंगे, 99%, एक परसेंट, एक परसेंट चांस है नहीं भी जाए, ठीक है। तो आ, वो आम आदमी नहीं है, वो हमारे क्या है मतलब सीएम है, उनका स्टेटमेंट जो भी दिए हैं उनको फुलफिल करना होता है, ठीक है। और तो वही है कि अगर आपका जो कोई भी फ्यूचर में होने वाला है लेकिन फिक्स्ड एक्शन है, जैसे, अ, अ, फिक्स्ड एक्शन है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कहाँ पे रखते हैं, अ, प्रेजेंट, सिंपल प्रेजेंट टेंस की तरह यूज करते हैं। जैसे आइए आगे देखते हैं, फिक्स्ड एक्शन इन फ्यूचर, तब उसको हम लोग कैसे के जैसा स्ट्रक्चर देते हैं, सिंपल प्रेजेंट टेंस जैसा देखते हैं, सब्जेक्ट प्लस वर्ब, वर्ब के साथ एस या ई एस लगाते हैं। अब आते हैं देखते हैं एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन। एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन के कहने का मतलब कि हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि जैसे अभी तो सिंपल प्रेजेंट टेंस ही पढ़ा रहे हैं, तो फ्यूचर टेंस कैसा होता है, तो वही फ्यूचर टेंस के बारे में पहले थोड़ा सा बता देते हैं ये, ताकि आप कंपेयर कर पाएँ कि फ्यूचर टेंस और जो सिंपल प्रेजेंट टेंस है। तो इसलिए यहाँ पे एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन करके लिख दिए, पहले फ्यूचर के बारे में जानते हैं। तो फ्यूचर क्या होता है, सब्जेक्ट प्लस, बाकी और डिटेल में आगे देखेंगे, अभी थोड़ा सा देख लेते हैं। सब्जेक्ट प्लस शैल will का यूज होता है और वर्ब का यूज होता है फ्यूचर में। I shall go to Delhi tomorrow, future tense का है, ठीक है। आई के साथ शैल, आई, आई और बी के साथ सिर्फ शैल लगता है, बाकी, बाकी के साथ क्या लगता है, विल लगता है, ठीक है। कोई भी हो, आई बी के साथ सिर्फ शैल लगता है। अगर यही चीज अवश्य रहे, ठीक है, अवश्य मतलब समझ रहे नेसेसरी रहे, ठीक है, अवश्य मस्ट रहे, तब यहाँ पे पलट जाता है, आई बी के साथ विल हो जाता है, बाकी के साथ शैल हो जाता है। तो I shall go to Delhi, he will buy a flat soon. क्या जरूरी, मतलब क्या जरूरी है कि वो खरीद ही लेगा, नहीं। क्या वो कल, अ, क्या हम कल दिल्ली जाएंगे, ये कंफर्म है, नहीं, ठीक है। तो ये हमारे एक्शन, क्योंकि हम लोग जाने का मन होगा जाएंगे, नहीं जाने का मन होगा नहीं जाएंगे, ठीक है। लेकिन the PM will give a speech tomorrow, हमारे पीएम जो है कल, अ, स्पीच देंगे, तो इनका फुल श्योरिटी है कि वो देंगे ही तो देंगे स्पीच, ठीक है, क्योंकि वो उनका स्टेटमेंट कहीं पे मतलब कि उनका चारों तरफ से गार्ड वगैरह वगैरह सिक्योरिटी लगा रहता है, उनका शेड्यूल तैयार रहता है, वो आएंगे भाषण देके चले जाएंगे, ठीक है। और एक बार स्टेटमेंट दे दिए तो उनका जनता वेट करते रहेगी, उनको देना ही पड़ेगा, ठीक है।
तो एक परसेंट चांस है नहीं भी दे, तो इसको हम फ्यूचर टेंस की तरह भी बना सकते हैं और सिंपल प्रेजेंट टेंस की भी तरह बना सकते हैं, तो दोनों तरह बना सकते हैं, दोनों सेम ही चीज़ है, दोनों सेम ही मीनिंग देता है। तो आइए फ्यूचर टेंस में कैसे हम लोग समझेंगे कि फिक्स्ड एक्शन है और और नॉट फिक्स्ड एक्शन है। तो फ्यूचर टेंस में अगर फिक्स्ड एक्शन है और नॉट फिक्स्ड एक्शन है, तो अगर फ्यूचर टेंस में फिक्स्ड एक्शन है तो आप दोनों तरह से बना सकते हैं, फ्यूचर टेंस से भी बना सकते हैं और सिंपल प्रेजेंट टेंस से भी बना सकते हैं, दोनों से बना सकते हैं। लेकिन नॉट फिक्स्ड रहे तो <coughs> नॉट फिक्स्ड रहे तो, तो उसे आप सिर्फ किससे बनाएंगे, फ्यूचर टेंस से बनाएंगे, उससे आप सिंपल प्रेजेंट टेंस से नहीं बना सकते, ठीक है। तो क्लियर है, चलिए देखते हैं यहाँ पे the PM will give a speech tomorrow, जो प्रधानमंत्री कल स्पीच देंगे। The PM gives a speech tomorrow, तो दोनों का मीनिंग सेम ही हो रहा है, दोनों वर्ड क्या होगा, दोनों सेंटेंस सही होगा। क्यों? क्योंकि ये फ्यूचर में काम होने वाला है, और फ्यूचर में काम होने वाला फिक्स्ड एक्शन है, ठीक है, तो फिक्स्ड एक्शन है तो होगा ही होगा। The match will be start at seven in the evening, ठीक है। अच्छा, आप लोग देखते होंगे कि मैच देखते होंगे तो वहाँ पे पता चल जाता है कि कहीं कहीं से इंडिया और बांग्लादेश से या जो भी देश से होने वाला है, तो आपको पहले शेड्यूल दे दिया जाता है कि कल मैच होने वाला। तो ऐसा होता है कि नहीं होता? हाँ, बारिश उरिश हो जाता है तो डिले होता है। तो यहाँ पे हो गया, इसको एग्जाम्पल ले सकते हैं, the match will start at seven in the evening, ठीक है। इसको आप क्या बोलते हैं कि the match starts at seven in the evening, तो इसको फ्यूचर टेंस से भी बना सकते हैं और इसको एक सेकेंड, इसको फ्यूचर टेंस से भी बना सकते हैं और सिंपल प्रेजेंट टेंस से भी बना सकते हैं, तो दोनों से इसे हम बना सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका हो गया बाबू आज का टॉपिक, ठीक है, सिंपल प्रेजेंट टेंस। तो सिंपल प्रेजेंट टेंस को अब मतलब यहाँ पे सिंपल प्रेजेंट टेंस में चल रहा है कि सिंपल प्रेजेंट टेंस क्या है, थोड़ा थोड़ा सबको कर देंगे, simple present tense, simple past tense, ठीक है, इस तरह से थोड़ा थोड़ा सबको इंट्रोडक्शन दे देते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो पहले तो सिंपल प्रेजेंट टेंस है जो आप जनरली पढ़ते होंगे, तो यहाँ पे लिख दिए। वैसे ही इसका सब तो जितना टोटल टॉपिक था आप पीछे पढ़ ही चुके सिंपल प्रेजेंट से प्रेजेंट टेंस से रिलेटेड। तो यहाँ पे एक अफर्मेटिव है। अफर्मेटिव क्या होता था, जो पॉजिटिव सेंटेंस देता हो, जिसमें उसका स्ट्रक्चर क्या है, subject plus verb plus S या ई एस लगाते हैं, ठीक है। और जो इंट्रोगेटिव सेंटेंस यानी निगेटिव सेंटेंस, तो डू या डज लगाकर और निगेटिव में नॉट लगाकर, नो लगाकर, नाइदर लगाकर बनाते हैं, है ना। तो इंट्रोगेटिव और निगेटिव, जैसे मान लीजिए कि do does plus do या does plus subject plus verb. यहाँ पे निगेटिव में क्या होता है, सब्जेक्ट प्लस डू या डज, आप प्लस क्या लगाते हैं, नोट। तो ये सब सिंपल वाला क्लियर है ना, जरूरी है क्या करवाना? तो सिंपल जो आप पहले आप थर्ड क्लास से ही पढ़ते आ रहे होंगे, थर्ड क्लास में, फोर्थ में पढ़े होंगे, फिफ्थ में पढ़े होंगे, ठीक है, इस तरह से ही पढ़ते आ रहे होंगे कि क्या होता है, प्रेजेंट टेंस क्या है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस क्या है, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस क्या है, ठीक है। तो इस तरह से आप पढ़े होंगे सभी को, तो वही यहाँ पे थोड़ा सा अपने मन से इसको लिख दिए हैं यहाँ पे, तो कोई दिक्कत नहीं। चलिए, how often are you going to gymnasium, ठीक है, तो यहाँ पे जो how often कितनी बार, ठीक है, यानी यहाँ पे क्या है, प्रेजेंट टेंस को डिनोट कर रहा है, तो यहाँ पे आर नहीं क्या होगा, डू होगा, you going नहीं क्या होगा, गो होगा। अगर यहाँ ही सी रहता तो यहाँ गोज हो जाता, ठीक है। Why don't you told him about the issues, ठीक है, तो यहाँ पे टोल्ड नहीं क्या होगा, टेल होगा। तो यही सिंपल प्रेजेंट टेंस था, ठीक है। अब सिंपल पास्ट टेंस पे कल से हम लोग चलेंगे, ठीक है। तो आज का टॉपिक इतना ही तक रहने देते हैं। थैंक यू सो मच यहाँ तक बने रहने के लिए। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में, ठीक है। तब तक अपना पढ़ाई आप जारी रखिए, ठीक है। आपके सिलेबस पे दिन रात काम हो रहा है, जल्दी ही अपलोड कर दिए जाएंगे, ठीक है।